अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी जो डिगरी है वो कंप्लीट हुई है या नहीं या आपका जो ग्रेट कार्ड है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं आपने प्रोग्राम नहीं आता है कि आप अपने सारे subject के marks कहां से देखे, assignment के, theory के, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको इगनू की official website पर आना है, यहाँ पर आपको result वाले option पर click करना है, then इसके बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर सो हो रहा है grade card, आपको इसके उपर click करना है, इसके उपर click करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आ रहा है grade card status for, इसके उपर आपको click करना है, then आपको यहाँ पर सबसे पहले तो यह दिया गया कि आपका program कौन सा है, अगर आप इगनू से BCA, MCA, MCA New, MP, MPV, PGDCA, इन में से कोई program है आपका, तो आपको first option पर click करना है, इसके बाद अगर आप इगनू से कोई भी, अगर आपने 2019 से पहले इगनू से कोई bachelor degree program किया है, तो आप यहाँ पर second option पर click करेंगे, अगर आपने इगनू में किसी भी bachelor degree program में 2019 के बाद admission लिया है, तो आप CVCS program में click करेंगे, इसके बाद अगर आपको कोई master degree program है, तो आप यहाँ पर other program पर click करेंगे, यहाँ पर जब आप other program पर click करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर program code पर click करना है, आपका program क्या है, B, A, MA, जो भी program आपका, तो यहाँ पर आपको प्रोग्राम पे क्लिक करना है जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रोग्राम सिलेक्ट किया जो भी आपका प्रोग्राम है वो प्रोग्राम आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है तो यहाँ पर मैंने प्रोग्राम सिलेक्ट किया साइड में स्टेटस में सो होगा completed अगर यहाँ पर सभी subject के आगे completed सो हो रहा है इसका मलब आपके सारे subject जो है वो complete है आप सभी में पास है आपका grade card complete हो चुका है अब आपकी जो mark seat है वो आपके घर by post आपके घर आ जाएगी और degree के लिए आपको जो आपका convocation होगा उसके लि आप an achievement अगर आपका रह गया है तो assignment आपको दुबारा जमा करना पड़ेगा और अगर आपका theory का paper रह गया है तो यहाँ पर आपको theory का exam वो देना होगा अब यह कैसे चक करना है अगर यहांपर assignment में यहांपर assignment के marks हो नहीं हो रहें इसका मलब आपका assignment जमा करें अगर अगर आप theory में यहाँ पर assignment जमा है, theory के marks भी यहाँ पर है, फिर भी not completed आ रहा है, तो यहाँ आप theory के paper में fail है, इस वज़े से not completed सो हो रहा है, तो आप आपको पता कैसे करना है कि theory के paper में passing criteria क्या है, तो मैंने इसके उपर पहले से video बनाया हुआ है, कि आपको passing marks कितने लाने हो आपका completed सो हो रहा है, यानि कि आप यहाँ पर pass है, आपकी जो degree है पूरी तरह से complete हो गई है, अब आपको simply क्या करना है, आपका अगर आपकी marks seat नहीं आई है, तो आप deck regional center जाएं, अगर ज्यादा time हो गया तो वहाँ से marks seat collect करें, इसके बाद अगर marks seat आ गई है, तो आप degree का degree है, वो आपकी by post आपको यहाँ पर घर पे दे दी जाएगी, तो यह ऐसे आप अपना जो grade card है वो check कर सकते हैं, बाकी आपको check करना नहीं आ रहा है, तो आप मुझे directly Instagram या फिर Telegram पर follow करके वहाँ से भी सारी details जो है वो पता कर सकते हैं, तो दोस्तों वीडियो अच्छी ल